मित्रों, अपने बीच भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता माननीय Sambit Patra जी आपको संबोधित करेंगे। मेरा सादर अनुरोध है डॉक्टर पात्रा जी से कि आपको संबोधित करें।
बहुत धन्यवाद संजय जी, आप सबको भी बहुत धन्यवाद कि आप एक शॉर्ट नोटिस में आज हमारे बीच में यहाँ उपस्थित हुए। बंधुगण, आप देख ही रहे हैं किस प्रकार से CAA को लेकर, एनपीआर को लेकर देश में माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जिस प्रकार से भ्रम का माहौल पैदा कर रहे हैं, उससे हम अनछुए नहीं हैं और खास करके इसके पीछे कोई है तो कांग्रेस पार्टी है। आज हम एक बहुत सीरियस सवाल पूछने वाले हैं कांग्रेस पार्टी से। सवाल यह है कि आप CAA को लेकर आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, यह आपका अधिकार है, यह एक लोकतांत्रिक देश है, किंतु CAA का आड़ लेकर, इस प्रोटेस्ट का आड़ लेकर जिस प्रकार से आप लोगों ने हिंदुओं के ऊपर गाली देने का काम किया है, you have started abusing the Hindus of the country, that can not be taken for granted. हम इस पर आज बहुत सारे विषयों को लेकर आपके समान सामने आए हैं। बंधुगण, तीन ऐसे बयान हाल फिलहाल में तीन दिन के अंदर आए हैं कि यह बयान हमें बाध्य करता है कि हम आपसे रूबरू हों और हकीकत कांग्रेस और उनके जो अलाइज हैं, चाहे वो एनसीपी हो और चाहे वो AIMIM हो, जिनके साथ कांग्रेस बहुत दिनों तक गठबंधन में रही, उनसे यह सवाल पूछें। दो दिन पहले Ashok Chavan ने, जो कि चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं Maharashtra में, Ashok Chavan ने एक सभा को संबोधित करते हुए, जिसमें Muslim लोग मौजूद थे, उसको संबोधित करते हुए अपीजमेंट के लिए कहा, और मैं कोट करता हूं, हमने मुसलमान भाइयों के कहने पर Maharashtra में Shiv Sena के साथ सरकार बनाई है। मुस्लिमों का कहना था कि BJP हमारी सबसे बड़ी दुश्मन है, इसलिए BJP को सत्ता से रोकने के लिए Shiv Sena के साथ सरकार बनानी चाहिए। तो इस पूरे जो स्टेटमेंट को हमने सुना, उसका एक ही निचोड़ लगता है कि कांग्रेस पार्टी मुसलमानों से पूछकर ही सरकार बनाती है, हिंदुओं से, बाकी जो संप्रदाय हैं उनसे, बाकी धर्म से कोई लेना देना कांग्रेस पार्टी का नहीं है। वो केवल और केवल जो मुसलमान कहते हैं उन्हीं के आधार पर सरकार का गठन करती है। दूसरा स्टेटमेंट एनसीपी के नेता जितेंद्र आव्हाड, जो कि कांग्रेस पार्टी के अंतरंग मित्र, अनेक मित्र रहे हैं अनेक वर्षों से, और दोनों की साझा सरकार चल रही है Maharashtra में, उनका यह वक्तव्य है। उनका वक्तव्य क्या है?
Maharashtra के आवास मंत्री है और वो कहते हैं कि मुसलमान यह बता सकते हैं कि उनके पूर्वज कहां दफनाए गए थे, लेकिन Hindu वैसी कोई जगह के बारे में नहीं बता पाएंगे कि उनके पूर्वजों का अंतिम संस्कार कहां किया गया। वो आगे कहते हैं कि Hindu भाई यहां जो बैठे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आपके पूर्वजों का अंतिम संस्कार कहां हुआ। मुसलमान तो बता सकते हैं कि उनके पूर्वजों का कब्र कहां है। तो आप सोचिए जरा, ये कितना डिमीनिंग है, ये किस प्रकार का वक्तव्य है कि Hindu अपने दादा परदादा, अपने पिता, उनकी अंत्येष्टि कहां हुई यह तो बता नहीं सकता है, किंतु मुसलमान दिखा सकता है कि यह हमारा कब्र है। ये किस प्रकार की राजनीति हो रही है, ये किस विषय में आज बात हो रहा है। और कल जिस प्रकार से Akbaruddin Owaisi, जो Asaduddin Owaisi, ये जो नियो जिन्ना है इंडिया के, जिन्ना बनने की कंपटीशन में है उनके भाई का, उनका वक्तव्य क्या था? मुसलमानों के पास क्या है, यह सवाल पूछा जाता है। अरे 800 वर्षों तक हमने इस मुल्क पर हुक्मरानी और जांबाजी की है, हुक्मरानी की है और जांबाजी की है। इस मुल्क के चप्पे चप्पे पर मेरे अदमत की निशानियां मौजूद हैं। मेरे आबा और जात ने इस मुल्क को चार मीनार दिया है, मेरे जात ने इस मुल्क को मक्का मस्जिद दिया है, मेरे जात ने इस मुल्क को जामा मस्जिद दिया है, कुतुब मीनार दिया है। अरे हिंदुस्तान का वजीर आलम जिस लाल किले पर झंडा फहराता है वह भी मेरे आबा ने दिया है। यह सब मेरे बाबा और दादा ने बनाया, तेरे बाप ने क्या बनाया है? यह किससे सवाल था? ये जामा मस्जिद आपके दादा ने बनाया, आपके आबा ने, आपकी जात ने बनाया। ये ये मस्जिद, दूसरी मस्जिद की बात होती है, मक्का मस्जिद, ये आपके आबा ने बनाया, ये लाल किला आपके आबा ने बनाया, और हमारे बाप ने क्या बनाया? ये हमारा कौन है? ये आप किससे सवाल पूछ रहे हैं? मैं बताता हूं, हमारे दादा ने, हमारे परदादा ने क्या किया। हमारे दादा ने, हमारे परदादा ने इस देश को सहिष्णु बनाया। हमारे दादा ने, हमारे परदादा ने इस देश को विराट बनाया, क्षमतावान बनाया, गरिमावान बनाया, धर्मनिरपेक्ष बनाया। और आप इस प्रकार की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं कि केवल और केवल आपके, आप क्या बोल रहे हैं ये कि आप बोल रहे हैं कि हमने हुक्मरानी की और जाबाजी की। ये जो इन्वेडर्स आए थे, जिस प्रकार से वो यहां रौंद के चले जा रहे थे, वो जाबाजी थी। ये जो कहा जा रहा है कांग्रेस की तरफ से, Ashok Chavan की तरफ से, कि आप मुसलमानों से हम पूछ के यहां पे सत्ता चलाते हैं, क्यों? हिंदुओं ने गुनाह किया है, सिखों ने गुनाह किया है, जैनियों ने गुनाह किया है, पारसियों ने गुनाह किया है, ईसाइयों का क्या गुनाह है? ये तो वैसे ही है जैसे मनमोहन सिंह कहते हैं कि इस देश के सभी संसाधनों पर अगर पहला हक किसी का है तो वो मुसलमानों का है।
यह अगर वोट बैंक की पॉलिटिक्स नहीं है तो यह क्या है? यह किस प्रकार का प्रेम केवल मुसलमानों के प्रति है? और मैं आज कुछ ऐतिहासिक यहां होगा, हम कुछ दिखाएंगे और कांग्रेस का नामांकन भी करेंगे, मगर मैं कुछ कागज दिखाना चाहता हूं और कुछ एक सारिणी, एक क्रोनोलॉजी दिखाना चाहता हूं। 11 जुलाई 2018 राहुल गांधी ने साफ कहा, हां कांग्रेस मुसलमानों की पार्टी है। मैं इनकलाब अखबार का ये कटिंग भी लाया हूं, ये हेडलाइन था इनकलाब अखबार का। ये हमारी पार्टी नहीं चलाती, ये इनकलाब अखबार है, जाना माना उर्दू अखबार है जिसमें यह कहा गया है हां हम मुसलमानों की पार्टी है। 11 जुलाई 2018। 9 जुलाई 2018 कांग्रेस के जेड ए खान कहते हैं देश के हर जिले में शरिया कोर्ट की वकालत होनी चाहिए। 17 मई 2017 यूथ कांग्रेस के नेता गाय की हत्या करते हैं केरल के एक चौक में और सार्वजनिक रूप से गौमांस का भक्षण करते हैं। राहुल गांधी जेएनयू जाते हैं 2016-17 में और वहां नारे लगते हैं, अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिंदा हैं। 16 मई 2017 कपिल सिब्बल सुप्रीम कोर्ट में भगवान राम की तुलना ट्रिपल तलाक और हलाला से करते हैं। 18 दिसंबर 2016 उत्तराखंड में हर शुक्रवार को मुसलमानों को 90 मिनट की अवकाश दी जाएगी, हिंदुओं के लिए कुछ नहीं किया जाएगा। आप याद करिए उसके बाद सिद्धरमैया ने अपने शासनकाल में 20 आरएसएस के कार्यकर्ताओं की हत्या की जांच करने से इनकार कर दिया था। जाकिर नायक का कांग्रेस पार्टी से किस प्रकार का संबंध था, ये वही जाकिर नायक है जो आतंकवादियों को बढ़ावा देता है। जाकिर नायक से Sonia Gandhi जी ने कांग्रेस के लिए डोनेशन लिया था। 22 दिसंबर 2013 मुजफ्फरनगर के दंगा पीड़ित हिंदुओं से नहीं सिर्फ मुसलमानों से मिलने राहुल गांधी गए थे। 2013 सुशील कुमार शिंदे ने भगवा आतंकवाद गढ़ा था। 2010 अजीज बर्नी की किताब 26/11 आरएसएस द्वारा प्रायोजित दिग्विजय सिंह ने इसे रिलीज किया था। 20 जुलाई 2009 राहुल गांधी ने अमेरिकी राजदूत टिमोथी जे रोमर से कहा था कि देश को अगर सबसे बड़ी संकट किसी से है तो वो भगवा आतंकवाद से है। 2008 सुप्रीम कोर्ट में कांग्रेस ने कहा राम सेतु को हम नहीं मानते हैं, उसके अस्तित्व में कांग्रेस को विश्वास नहीं है। 2008 में एक्सप्रेस समझौता एक्सप्रेस विस्फोट में कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने Hindu आतंकवाद पे उंगली उठाया था। 2006 में मनमोहन सिंह ने कहा था देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है। 2004 में Sonia Gandhi ने कांची कामकोटि के शंकराचार्य को गिरफ्तार करवाया। 2019 में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने अपने पुस्तक में इसका जिक्र करते हुए सोनिया जी पर उंगली उठाया था। 1987 में राजीव गांधी ने शाहबानो के केस को पलट दिया था। 1951 में कॉमन सिविल कोड पर किस प्रकार से बाबा साहेब के प्रस्ताव को नेहरू जी ने ठुकरा दिया था। 1971 में जवाहरलाल नेहरू ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सोमनाथ मंदिर जाने से मना किया था। 1949 में अयोध्या में राम मंदिर का विरोध किया जो आज तक नहीं बन पाया था।
1947 में सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण का पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विरोध किया था। 1946 में जवाहरलाल नेहरू ने वंदे मातरम को राष्ट्रगान बनाने का विरोध किया था। बंधुगण, 1946 से 2020 तक एक बात सिद्ध होता है और आज भारतीय जनता पार्टी 22 जनवरी 20 20 2020 को डिक्लेयर करती है कि फ्रॉम now onwards अब से कांग्रेस पार्टी को इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी नहीं एमएलसी बोलना चाहिए। एमएलसी माने मुस्लिम लीग कांग्रेस। ये आईएनसी नहीं है, ये एमएलसी है, ये मुस्लिम लीग कांग्रेस है। केवल मुसलमानों का बात करना और मुसलमानों का भी केवल तुष्टिकरण के लिए, भला किसी का नहीं करना, केवल तुष्टिकरण के लिए मुसलमानों की बात करना। और तो और, कल हमने कुछ चैनलों में और भी चौंका देने वाला विषय देखा है। पीएफआई के छह लोग कर्नाटक में गिरफ्तार हुए। वही पीएफआई जिसके समर्थन में राहुल गांधी और Sonia Gandhi उतरते हैं, जिनके साथ गठबंधन भी किया, उसी पीएफआई का जो पॉलिटिकल बॉडी एसडीपीआई, पीएफआई के लोगों ने एक षड्यंत्र रचा कि कुछ भारतीय जनता पार्टी और संघ के कार्यकर्ताओं को मौत के घाट उतारा जाए, जो CAA का समर्थन करते हैं उनको मौत के घाट उतारा जाए, let us assassinate them. और आज कन्फेशन भी सामने आया है कि असैसिनेशन का प्लॉट कर्नाटक में रचा गया था, कुछ चैनलों ने इसे दिखाया है। आप क्या कर रहे हैं? आप हिंदुओं को गाली देंगे, असैसिनेशन का प्लॉट रचेंगे। शाहीन बाग में छोटी-छोटी बच्चियों को, मैं उन बच्चियों पे उंगली नहीं उठा रहा हूं, वो तो मासूम बच्चियां हैं, मगर हिजाब पहनाकर मासूम बच्चियों के जहन में किसने ये जहर बोया कि या तो हम रहेंगे या तो प्रधानमंत्री और गृहमंत्री को जान से मार देंगे। छोटे-छोटे बच्चियों को उनके खेलने और पढ़ने के दिन है, उस, उस समय में इस प्रकार की भाषा का प्रयोग उनके मन में कौन डाल रहा है कि प्रधानमंत्री को जान से मार देना है। बंधुगण, ये जो जहर देश में हिंदुओं के खिलाफ बोया जा रहा है, देश में सत्ता के खिलाफ बोया जा रहा है, मुझे लगता है ये बहुत ही दर्दनाक है। ये डेमोक्रेटिक कंट्री है, आप किसी भी विषय पे प्रोटेस्ट कर सकते हैं, किंतु तुष्टिकरण की राजनीति के अंतर्गत एक धर्म पे अटैक करना, उनको जलील करना और क्रीमेशन की पद्धति पे अटैक करना, ये कहना कि हम केवल मुसलमानों को सोच के सरकार बनाते हैं, ये उचित नहीं है। Sonia Gandhi जी को माफी मांगनी चाहिए, शरद पवार जी को भी माफी मांगनी चाहिए कि जितेन आव्हाड इस प्रकार का विषय रखते हैं। और खैर, Akbaruddin Owaisi से हमें कोई आशा नहीं है, वो तो जिन्ना बनने की दौड़ में है। Thank you very much. जो आप लोग सवाल पूछे तो अवश्य हम इस पे जवाब देंगे।
Times Now has recently accessed the confession of six uh, PFI men who were arrested in Mangalore. Bangalore, sorry. Uh, the confessions basically say that how about trying to Make a plot and plot a murder of pro CAA uh, supporters.
That's what I was talking about, and I would reiterate to say that, well, yes, if you have certain discrepancies with a particular law that has been passed in the country, you are democratically allowed to protest. This is the beauty of democracy. But to plot assassination of leaders, to plot, uh, murders of leaders, particularly of BJP and RSS, and in fact a confession to the same has already come to the fore, is something which is absolutely shocking and gory. And this shows the real intention of some organizations like the PFI. The same PFI, the intelligence report that came in the television channels showed that the same PFI, 25 people were arrested in Uttar Pradesh for the kind of mayhem that the PFI created on the streets of Uttar Pradesh. The same PFI is plotting assassination. So what do, what do these people want? They want destruction of democracy of this country. They want destruction of, uh, the fabric of secularism of this country in the name of CAA and NPR.
Sir, जो आप ये क्या कहना चाह रहे हैं कि जिस तरह का बयान Maharashtra में सरकार के मंत्रियों ने दिया है वो आपत्तिजनक है, और क्योंकि हम जानते हैं कि न्यायालय तक भी गए हैं और जो वकील हैं वो ज़्यादातर देखें तो कांग्रेसी नेता हैं के खिलाफ, तो उस पर अगर आप कुछ टिप्पणी करना चाहें, हम जानते हैं कि फिलहाल कुछ समय दिया गया है सरकार को, उस पर एक तरह से स्टे लगाने से इनकार किया है, लेकिन क्या बयान पर आपत्ति है कि Maharashtra के नेताओं को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए ताकि Muslim हिंदुओं से पूछकर काम करते हैं?
देखिए, हमारा एक बहुत स्पष्ट अपील है कि हमने बार-बार अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा है, आप अगर किसी कानून के विरोध आपत्ति दर्ज कराना चाहते हैं, ये आपका लोकतांत्रिक अधिकार है, किंतु उस अधिकार का फायदा उठाते हुए किसी भी धर्म या जाति विशेष के ऊपर इस प्रकार की आपत्तिजनक टिप्पणी करना कि हम आपसे पूछ के सरकार नहीं बनाते हैं, हम केवल मुसलमानों से पूछ के सरकार बनाते हैं। यह कहना कि मुसलमानों ने कहा कि BJP उनकी कट्टर दुश्मन है, किस मुसलमान ने उनसे कहा कि BJP किसी की भी कट्टर दुश्मन है? यह कहना कि Hindu जो है वो अपने दादा परदादा के कहां पे उन्हें जलाया गया, कहां उनको क्रिमेट किया गया, ये नहीं बता सकते हैं, मगर बाकी मुसलमान दिखा सकते हैं कि उनका कब्र कहां पे है। क्या ये वैमनस्यता फैलाने की कोशिश नहीं है? ये कहना कि 800 वर्षों तक हमने इस मुल्क पर राज किया और जो इन्वेडर्स ने किया उसके साथ खड़ा हो जाना, ये कहना कि हमारे बाप दादा ने जामा मस्जिद बनाया, तुम्हारे बाप दादा ने क्या बनाया, क्या ये दो धर्मों के बीच में वैमनस्यता फैलाने की कोशिश नहीं है? हम ये कहना चाहते हैं कि देश को धर्म के नाम पे जो बंटवारा करने की कोशिश कुछ लोग अपने राजनीतिक फायदे के लिए कर रहे हैं, उन्हें ये नहीं करना चाहिए।
सर, सुप्रीम कोर्ट में जो CAA के लेकर प्रोसीडिंग हुई है, क्या कहना है उस पर?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट सर्वोपरि है। ये सारे लोग जो इतने CAA को लेकर विचलित हो रहे हैं, कह रहे थे ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, सुप्रीम कोर्ट ने कोई रोक नहीं लगाई है।
सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगी। देखिए, मैं इतना ही कहना चाहता हूं, इस प्रकार की आगजनी, इस प्रकार सड़कें बंद करना, इस प्रकार ट्रैफिक जाम करवाना, इस प्रकार की भड़काऊ बयान देना, क्या लाभ है इसका? ठीक है, आप प्रोटेस्ट करिए, शांतिप्रिय तरीके से करिए। Don't you have faith on the Supreme Court of the country? देश के न्याय प्रणाली पर आप विश्वास रखिए। देश के न्याय प्रणाली से बड़ा कोई प्रणाली नहीं है, कोई तंत्र नहीं है। पूरे विश्व का सबसे सुदृढ़ न्याय प्रणाली भारतवर्ष का है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है उस पर विश्वास रखिए और आगजनी और भड़काने वाले बयानों से बचना चाहिए।
सर, सी के बोस ने कहा है कि जिन्ना सेकुलर थे, वो देश का बंटवारा नहीं चाहते थे। कांग्रेस के लीडर्स चाहते थे कि देश बटे।
देखिए, जहां तक देश के बंटवारे का सवाल है, दो व्यक्तियों के कारण देश बटा है। एम्बिशन ऑफ टू पीपल, दो व्यक्तियों के महत्वाकांक्षा के कारण देश बटा है। जिन्ना नंबर वन, जिसकी एम्बिशन थी कि वो राज करे, वो सत्ता में आए और उसने देश बांटने की कवायद की, और दूसरा पंडित जवाहरलाल नेहरू, जिनको प्रधानमंत्री बनने की जल्दी थी, क्योंकि महात्मा गांधी ने खुद कहा था अगर देश बटेगा तो मेरी लाश पे बटेगा। महात्मा गांधी से भी अपने आप को बड़ा करके जिस प्रकार पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने एम्बिशन के कारण देश को बांटा है, ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि जिन्ना और कांग्रेस पार्टी, इन दोनों के कारण देश का बंटवारा हुआ। और आज ये जो CAA के विषय में हम डिबेट कर रहे हैं, धर्म के आधार पर देश के बंटवारे के कारण ही ये डिबेट हो रहा है।
सर, एक सवाल और, कलबुर्गी में CM इब्राहिम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना हिजड़ों से की है। दूसरा जो है मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि संघ का एक भी कुत्ता आजादी में नहीं मरा।
देखिए, जहां तक ये बार बार मल्लिकार्जुन खड़गे कह चुके हैं, और अगर दोबारा इन्होंने कहा है कि आजादी की लड़ाई में संघ का कोई भी कुत्ता नहीं मरा, तो पहले तो मैं कंडेम करता हूं कि ऐसे भाषा का प्रयोग अपने हिंदुस्तानी के लिए, किसी भी भाई के लिए नहीं करना चाहिए, किसी भी मनुष्य के लिए नहीं करना चाहिए। बहरहाल, चूंकि उन्होंने कहा है, मैं एक सवाल मल्लिकार्जुन खड़गे जी से पूछता हूं। मैं तो कह रहा हूं कि चाहे कांग्रेस के हो, चाहे जेडीयू के हो, चाहे जेडीएस के हो, चाहे Owaisi जी के पार्टी के हो, किसी के भी हो, हम जितने हिंदुस्तानी हैं, हम सब कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे। कोई असहयोग करके लड़ रहा था, कोई रिवोल्यूशनरी तरीके से लड़ रहा था, कोई आंदोलन करके लड़ रहा था। ये सोनिया जी के माता पिता कौन से जिले से लड़ रहे थे ये अंग्रेजों के खिलाफ? वैसे बता दूं, सोनिया जी का असली नाम एंटोनिया माइनो है। तो एंटोनिया माइनो जी के पिताश्री, उनके पिताश्री का नाम भी बताता हूं, मिस्टर स्टीफानो माइना। स्टीफानो माइनो जी कौन से जिले से लड़ रहे थे अंग्रेजों के खिलाफ? मल्लिकार्जुन खड़गे जी लोक लोकसभा के इतने बड़े नेता रह चुके हैं, वो इससे पहले एलओपी थे। तो दूसरों के बारे में बात करने से पहले कम से कम अपने घर में झांक के देखें, जिनके घर में सोनिया जी हो, एंटोनियो माइनो हो, और उनके पिता स्टीफानो माइनो के बारे में संजय निरुपम ने अपने कांग्रेस दर्शन किताब में लिखा था कि ही is a fascist, कि Sonia Gandhi जी के पिताजी स्टीफानो माइनो मुसोलिनी के लिए काम करते थे, वो एक फासिस्ट थे। हम सब मिलके सोनिया जी के जो परिवार की जो विचारधारा थी हिंदुस्तान को रौंदने की, उस विचारधारा के खिलाफ लड़ रहे थे। तो मल्लिकार्जुन खड़गे जी को ये उत्तर सुनवा दीजिएगा। धन्यवाद।